हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करते हैं शिक्षण कौशल। जब अध्यापक शिक्षण विधियों तथा तकनीकों का स्कूल के नियंत्रित वातावरण में प्रयोग करता है तो उसके अंदर बहुत से शिक्षण कौशलों का विकास होता है। कुछ शिक्षण कौशलों की चर्चा नीचे दी जा रही है। फर्स्ट है हमारा पाठ परिचय कौशल। इस कौशल के द्वारा छात्रों के पूर्व ज्ञान को उनके वर्तमान ज्ञान से इस प्रकार जोड़ा जाता है कि कहीं से भी बनावट या सुनने का आभास नहीं होता। प्रस्तावना प्रश्न श्रृंखलाबद्ध होते हैं तथा अंतिम प्रश्न सीधे प्रकरण से जुड़ा है। उद्दीपन परिवर्तन, इसमें अध्यापक जानबूझकर अपने हाथ, पैर, मुख या आँख की क्रियाओं को बदलता है ताकि छात्र बोर ना हो। जैसे एक ही स्थान पर खड़े रहने के बजाय वह कक्षा में पीछे तक चला जाता है या किसी छात्र की किसी क्रिया पर मुस्कुरा देता है आदि। थर्ड है हमारा पूछने वाले प्रश्न। इन प्रश्नों के द्वारा अध्यापक छात्रों को पाठ की गहराई तक जाने के लिए मजबूर करता है ताकि उसकी चिंतन शक्ति का विस्तार हो सके। कभी कभी जब छात्र इन प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाते तो अध्यापक थोड़ा सा संकेत दे देता है। उदाहरण द्वारा स्पष्टीकरण। कभी कभी जब तथ्य या प्रत्यय छात्रों के समझ में नहीं आते तो उन्हें स्पष्ट करने के लिए अध्यापक उदाहरणों का प्रयोग करता है, किंतु इन उदाहरणों का छात्रों के जीवन से सीधा संबंध होना चाहिए। समापन क्लोजर का दूसरा अर्थ समीपता भी होता है, किंतु यहाँ क्लोजर से तात्पर्य पाठ का ऐसा समापन है जिसके द्वारा नवीन ज्ञान की उत्सुकता बनी रहे। इस कौशल के द्वारा व्याख्यान, प्रदर्शन आदि का सारांश भी प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा व्याख्यान, इसे संप्रेषण कौशल भी कहते हैं। इस कौशल के द्वारा अध्यापक छात्रों को मंत्र मुग्ध रखता है और छात्र व्याख्यान सुनने के अतिरिक्त और कुछ नहीं कर पाते। जो छात्र होते हैं व्याख्यान विधि में वो इनएक्टिव रहते हैं, सिर्फ शिक्षक ही एक्टिव रहता है। व्याख्यान कौशल, व्याख्या कौशल, इस कौशल के द्वारा अध्यापक प्रत्ययों, तथ्यों, नियमों व सिद्धांतों के विषय में क्या, क्यों और कैसे की व्याख्या इस प्रकार से करता है कि छात्रों के मन में कोई शंका नहीं रह जाती।
श्याम पट का प्रयोग। श्याम पट पर सुलेख लिखना, वे चित्र बनाना, पाठ के साथ साथ श्याम पट कार्य करते रहना, छात्रों को सही स्पेलिंग का अभ्यास कराना आदि के द्वारा अध्यापक छात्रों के ध्यान को श्याम पट से हटने नहीं देता। फलस्वरूप छात्र भी अध्यापक की इन कलाओं को आसानी से सीख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग। इस कौशल के द्वारा अध्यापक सहायक सामग्री को पाठ के दौरान इस प्रकार से प्रयोग करता है कि वह पाठ का ही अंग नज़र आती है और ऐसा लगता है कि यदि सहायक सामग्री का प्रयोग न किया जाता तो पाठ में कुछ कमी अवश्य रह जाती। पाठ को रोचक बनाने के लिए हम सहायक सामग्री का प्रयोग करते हैं। कक्षा प्रबंधन का कौशल। कक्षा प्रबंधन अपने आप में एक बड़ी कला है। इस कौशल के द्वारा अध्यापक सभी छात्रों को निरंतर किसी न किसी काम में लगाए रखता है और इसका परिणाम यह होता है कि छात्र पूर्णतः स्वतंत्र होते हुए भी कोई भी कार्य बिना अपने अध्यापक की अनुमति के नहीं करते। छात्रों की भागीदारी में वृद्धि का कौशल। छात्रों की भागीदारी से तात्पर्य छात्रों के उस प्रत्यक्ष व्यवहार से है जिसका प्रेक्षण किया जा सकता है। अध्यापक कक्षा में कुछ ऐसी क्रियाएँ करता है कि छात्रों की अनुक्रियाएँ स्वतः बढ़ जाती हैं, जैसे वह छात्रों की किसी बात पर मुस्कुरा देता है या छात्रों की किसी सही अनुक्रिया पर बहुत प्रसन्न नजर आने लगता है या छात्रों की किसी अद्भुत सफलता पर उसकी आँखों में खुशी के आँसू आ जाते हैं। छात्रों के ध्यान देने योग्य व्यवहार को पहचानना। एक प्रभावशाली शिक्षक बहुत संवेदनशील होता है। वह प्रत्येक छात्र के सभी व्यवहारों पर ध्यान देने की चेष्टा करता है। इस प्रकार उसकी कक्षा में कोई भी छात्र स्वयं को उपेक्षित नहीं अनुभव करता। मौन एवं अशाब्दिक उद्दीपन। कभी कभी अध्यापक बोलते बोलते अचानक चार या पाँच सेकंड के लिए चुप हो जाता है। यह चुप्पी ऐसे स्थान पर की जाती है जहाँ पर बिना बताए छात्र आगे की बात समझ जाता है। इससे एक लाभ यह भी होता है कि जो छात्र अध्यापक की बात सुनने के बजाय आपस में वार्ता कर रहे होते हैं, वे आसानी से पकड़ में आ जाते हैं। अध्यापक अपने मौन धारण के इस कौशल का प्रयोग अचानक करता है। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न पूछने का प्रवाह। इसमें अध्यापक बिना रुके लगातार छात्रों से प्रश्न करता है और छात्र भी लगातार उत्तर देते हैं। अध्यापक को प्रश्न करने के लिए बिल्कुल सोचना नहीं पड़ता। इस कौशल का प्रदर्शन विशेष रूप से पुनरावृत्ति के प्रश्नों में किया जाता है।
नेक्स्ट है हमारा गृह कार्य देना। गृह कार्य को छात्र आमतौर पर अपने लिए बोझ समझते हैं, किंतु अध्यापक अपने कौशल द्वारा गृह कार्य को छात्र के लिए चुनौती तथा अभिप्रेरणा का स्रोत बना देता है। जैसे वह गृह कार्य को अपने स्वयं के प्रसन्न या अप्रसन्न होने से जोड़ देता है। वह गृह कार्यों को छात्रों के व्यवहारिक जीवन के लिए उपयोगी बना देता है। वह उनमें ऐसी विविधता ले आता है कि छात्र गृह कार्य करने से कभी नहीं उकताते आदि। नियोजित पुनरावृत्ति। कभी कभी अध्यापक कठिन शिक्षण बिंदुओं या उसके किसी अंश को या छात्रों के किसी बढ़िया उत्तर को बार बार दोहराता है। ऐसा करने से छात्रों को निश्चित रूप से लाभ होता है। पुनर्बलन कौशल। पुनर्बलन या पुष्ट पोषण से तात्पर्य ऐसी घटनाओं से है जिसके द्वारा छात्रों की किसी अनुक्रिया के पुनः होने की संभावना को बढ़ाया जाता है। पुनर्बलन तीन प्रकार के होते हैं। सकारात्मक, नकारात्मक, दंडात्मक। सकारात्मक पुनर्बलन किसी प्रिय अनुक्रिया की संभावना को बढ़ाते हैं, जैसे अध्यापक का छात्रों के सही उत्तर पर वह बहुत अच्छा प्रयास है आदि कहना। नकारात्मक पुनर्बलन किसी अप्रिय अनुक्रिया की संभावना को कम करते हैं, जैसे अध्यापक का छात्रों के गलत उत्तरों पर नहीं, बिल्कुल गलत छात्रों से प्रयास करें आदि कहना। इसे छात्र सतर्क होकर सही अनुक्रिया ही देने का प्रयास करते हैं। दंडात्मक पुनर्बलन में अध्यापक किसी गलत अनुक्रिया पर छात्रों को कोई शारीरिक या मानसिक दंड देता है। अधिगम शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सदैव इस दंडात्मक पुनर्बलन से बचने की सलाह दी जाती है और यह भी सलाह दी जाती है कि शिक्षक गण अधिकांशतः सकारात्मक पुनर्बलन का ही प्रयोग करें ताकि छात्रों द्वारा सही उत्तर देने की संभावनाएँ बढ़ें। उपरोक्त विवेचन से स्पष्ट हो जाता है कि शिक्षक अभियोग्यता ही शिक्षण कौशल का विकास करती है और व्यक्ति को एक सरल एवं प्रभावी शिक्षक बनाती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.